Hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC library. So आज के इस लेक्चर में हम जानेंगे क्रायो बैंक्स के बारे में, आखिर ये क्रायो बैंक्स होते क्या हैं और जो Fish sector जो अपना इंडिया का, सो उसके बारे में जानेंगे, बिकॉज इसका क्या योगदान है हमारे इंडिया की जीडीपी में, और जो इंडिया जो अभी सेकंड लार्जेस्ट वर्ल्ड में है प्रोड्यूसर है Fish sector का, मतलब फिश प्रोडक्शन का सेकंड लार्जेस्ट है वर्ल्ड में। सो इसके बारे में और ज़्यादा जानिए, बिकॉज अभी जो न्यूज़ न्यूज़ है कि जो हमारे फिशरीज और एनिमल हस्बेंड्री डेयरी के मिनिस्टर हैं गिरिराज सिंह, उन्होंने अनाउंस किया है कि ऐसे फिश क्रायोबैंक्स बनाने के लिए अलग कंट्री में अलग अलग जगह पर, और ये अनाउंस किया है कि, और ये जो चीज़ अनाउंस की है नेशनल फिश फार्मर डे के ओकेजन पर, मतलब जिस जो 10 जुलाई को होता है, सो उस दिन को ये चीज़ अनाउंस की थी। सो, सो इसकी वजह से जो ऑल टाइम अवेलेबिलिटी है फिश, फिश स्पर्म की वो इंक्रीज हो जाएगी, अब वो ऑल टाइम हो जाएगी, मतलब हर समय हर, हर जगह पर इसकी अवेलेबिलिटी ओपन रहेगी। सो, सो, सो इस चीज़ पर national fish development board and the national bureau of genetic resources ये दोनों मिलकर काम कर रही हैं फिश क्रायो बैंक्स को डिफरेंट पार्ट्स ऑफ कंट्रीज में इस्टेब्लिश करने के लिए। सो, इस जो क्रायो बैंक्स आखिर ये होते क्या हैं, जो कितना क्रायो बैंक्स है, जो ये एस क्रायो बैंक्स वो होते हैं जहाँ पर हमारे, जहाँ पर स्पर्म बैंक या सीमन, सीमन जो होता है सीमन बैंक, सो उस वहाँ पर वो जिस जगह को बोलते हैं cryobank. सो वहाँ पर स्पर्म होता है, सीमन, सो उस वहाँ पर सीमन स्पर्म दोनों कलेक्ट किए जाते हैं। So it is a sperm bank, a semen bank is a facility और enterprise which purchase stored sell semen. So उस जगह पर परचेज भी हो सकता है, स्टोर भी किया जा सकता है और सीमन को या स्पर्म को बेचा भी जा सकता है। सो, सो ऐसे सो इसी को as a fish, fish cryobank की तरह से बनाया जा रहा है। सो वहाँ पर फिश का स्पर्म, फिश का, फिश का स्पर्म और सीमेन बेचा, मतलब बेचा जाएगा करेगा, खरीदा जाएगा और उसको स्टोर किया जाएगा। सो, सो यहाँ पर है fish sperm cryo banking technology is experimental stage, जो अभी जो टेक्नोलॉजी है वो एक्सपेरिमेंटल स्टेज पर है। सो, अगर अपनी यूपीएससी, आप UPSC Library को टेलीग्राम, फेसबुक और Instagram पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं। सो फिश क्रायो बैंक्स आखिर ये क्या है? सो एन एफ डी जो कि नेशनल फिशरी जो है और national bureau of fish genetic resources है, वो एक साथ इस चीज़ पर क्रायो बैंक्स पर डिफरेंट अलग अलग कंट्री में काम, मतलब कंट्री में अलग अलग जगह पर ये काम कर रही है। सो जो, जो so the cryo banks would facilitate ability of fish sperm of desired species to fish farmers all time. जो फिश फार्मर होते हैं उनके लिए जो एबिलिटी हो सकती है फिश स्पर्म की वो ऑल टाइम रहेगी इस क्रायो बैंक्स बनने के बाद। So this would be the first time in the world when fish cryobanks will be establish. So ये अपनी तरीके का एक फर्स्ट पहली, पहले, पहला होगा पूरे वर्ल्ड में।
सो, इसके बेनिफिट क्या हो सकते हैं? So these cryo so these cryobanks can bring a revolutionary change in the fishery sector. So इसकी वजह से Fisheries sector में एक रिवोल्यूशनरी चेंज हो सकता है for enhancing the fish production और प्रोडक्टिविटी। सो इसकी वजह से फिश प्रोडक्शन और फिश प्रोडक्टिविटी है उसमें इनहेंस और उसको और ज़्यादा इनहेंस कर सकते हैं। So this would also be increasing the prosperity among the fish farmer. So जो फिश फार्मर उनकी उसकी प्रॉस्पेरिटी और ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी। सो, और इसकी वजह से also increase export of fish in global market. So इसकी वजह से जो इंडिया के जो एक्सपोर्ट हैं, जो ग्लोबल एक्सपोर्ट है फिश, फिश प्रोडक्शन में जो ग्लोबल एक्सपोर्ट वो और ज़्यादा इसकी वजह से और ज़्यादा इंक्रीज होगा। सो, इंडिया में जो Fish sector है उसके बारे में देखते हैं। So fisheries is a fast growth fast growing sector in India. India में Fisheries sector जो है वो काफ़ी वो फास्ट ग्रोइंग सेक्टर है। So because, because which pro, because it provides nutrition and food security to a large population of the country besides providing income and employment to more than 14.5 million people. So, so जो Fisheries sector एक तो वो इनकम प्रोवाइड करता है ऊपर एंड अलग एंड वो फूड सिक्योरिटी भी प्रोवाइड करता है। सो वो न्यूट्रिशन, एक तो न्यूट्रिशन फूड सिक्योरिटी होगी, देन वो इनकम, इनकम भी प्रोवाइड कर रहा है और एम्प्लॉयमेंट जनरेशन भी हो रहा है। सो इसकी वजह से और काफ़ी सारे मतलब काफ़ी ज़्यादा बड़ी पॉपुलेशन इस, इस सेक्टर पर डिपेंड है। सो फिर जो, जो इंडिया का जो Fisheries sector है हैज़ ग्रोन रैपिडली फ्रॉम 4.9% इन 2012, जो 2012 में 4.9% था वो आज में तेरह से आज की डेट में 2017-18 में 11.9% है। सो, इतनी रैपिडली ग्रोथ आई है इस Fisheries sector में। सो Fisheries sector के जो कंट्रीब्यूशन है अपनी इंडिया की जीडीपी में वो 1.07% है इंडिया की टोटल जीडीपी का। सो, इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि Fisheries sector इंडिया की जीडीपी लिए कितना इंपॉर्टेंट है। So according to the National Fisheries Development Board the fishery industry generate the export of earning 334.1 billion rupees. So इतना, इतना इससे अर्निंग होती है अगर हम जब फिशरीज को जब एक्सपोर्ट करते हैं ग्लोबल मार्केट में। So India is the second largest fish producer in the world, जो कि अभी हाल ही में India second largest fish producer है आफ्टर चाइना। आप मतलब इसमें चाइना नंबर 1 पर है, सेकंड पर India. So with total production of 13.7 million metric tons, मतलब इतना 13.7 मैट्रिक टन्स इन 2018-19 में इंडिया ने प्रोड्यूस किया है। Of the which 65% was from the inland sector. और जो 65% जो फिशेज आती हैं वो इनलैंड सेक्टर से आती हैं। इनलैंड सेक्टर मीन्स रिवर्स हो गया, पॉन्ड्स हो गए, उसको इनलैंड सेक्टर बोला जाता है।
सो, इस चार्ट में आप देखिए, इस चार्ट में आपको जाएगा कि इंडिया के अलग अलग स्टेट की Fish fish sector में क्या भूमिका, क्या उनके रोल है। सो, सबसे ज़्यादा दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार दो हज़ार सोलह सत्रह, दो हज़ार सत्रह अठारह, दो हज़ार अठारह उन्नीस का डेटा दे रखा है। तो इसमें सबसे ज़्यादा दे रखा है कि अभी वो दो हज़ार अठारह उन्नीस के हिसाब से आंध्र प्रदेश सबसे ज़्यादा Fisheries sector में है। ये फिश प्रोडक्शन है सब मेजर स्टेट हैं जो कि एक्सपोर्ट में, और export of fish and fisheries product वो उसमें गुजरात सबसे ज़्यादा है। सो इस चीज़ को आप याद रखिए, ये स्टेट पीसीएस में काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। सो, इसी चीज़ को देखते हुए इंडिया में हर साल 10 जुलाई को हर साल national fish farmer day celebrate किया जाता है और ये डे और इस दिन को हम doctor K H Alikunhi and doctor H L Chaudhary को याद करते हैं, because इन दोनों ने टेक्नोलॉजी ऑफ इंड्यूस ब्रीडिंग, जिसको हाइपोफाइजेशन बोला जाता है, इन 1957 इसको टेक्नोलॉजी को टेक्नोलॉजी का मतलब इसका इन्वेंट किया जाता है, जिसमें फिशेज के स्पर्म ब्रीडेड को और ज़्यादा इन्हेंस किया जाता है। सो रिसेंटली अभी के टाइम में सो इस जो अभी इस डे को जब रिसेलिब्रेट कर रहे थे, so recently a webinar was hosted by the department of fisheries, जो कि ministry of fisheries and animal husbandry and dairy के अंडर आता है, और इसने जो वेबिनार जो होस्ट किया था in in association with the national fisheries development board N F D B के इनके एसोसिएशन में किया था। सो, जो कि on the occasion of national fish farmer day. So इस चीज़ को याद रखना, एक वेबिनार हुआ था इस साल on on tenth of July. So इस चीज़ का एम क्या था? सो, इस इसी सो इस वेबिनार का एम क्या था? To recognise the accomplishment and contribution of fish farmer. जो फिश फार्मर का जो जो अकम्प्लिशमेंट या उनका जो कंट्रीब्यूशन है जीडीपी में, उसको रिकॉग्नाइज करना, और जिन जो और जो एक्वाप्रेन्योर जो होते हैं, जैसे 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 हम एंटरप्रेन्योर बोलते हैं, ऐसा ही वाटर सेक्टर में उनको एक्वाप्रेन्योर बोलते हैं। सो इस टर्म को याद रखना। So So aquapreneur and fish falls in the growth of the fisheries sector in the country. So इन इन लोगों की जो जीडीपी में जो कंट्रीब्यूशन उनको रिकॉग्नाइज करना। सो और इसके बाद to draw attention to changing the way of the countries manage manage fishery और resources to ensure sustainable stock and healthy ecosystem. So fishery sector को और बूस्ट करना और उसको पूरे इसमें इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना, हेल्थी इकोसिस्टम क्रिएट करना और ज़्यादा रिसोर्सेज इसमें और इंश्योर करना, सस्टेनेबल करना। सो इस सो इस वेबिनार का ये एम था। सो इस चीज़ को आप याद रखिएगा। Then national fishery development board जो काफ़ी बार आए तो इसके बारे में पढ़ते हैं आखिर ये क्या है। So it was autonomous organisation, जो कि एक ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन है under the administrative control of ministry of agriculture and farmers welfare, और जो कि एस्टेब्लिश हुई थी दो हज़ार छः में, जो मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंडर है। But now it work under the ministry of fisheries animal husbandry and dairying, जो कि अब चेंज होकर मिनिस्ट्री ऑफ फिशरीज और एनिमल हस्बेंड्री डेयरिंग के अंडर है। सो इस चीज़ को आप याद रखना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देन सो इसके बाद ये वर्क किस पर करते हैं? So it it works with the objective to enhance fish production and productivity in the country. So इसका मेन ऑब्जेक्टिव है फिश प्रोडक्शन पर को और इनहेंस करना और उसकी प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करना। So it also coordinate with the fisheries development in an integrated manner, जो कि और भी फिशरीज डेवलपमेंट है उनको और इंटीग्रेटेड मैनर में और ज़्यादा उनको कोऑर्डिनेट करना और, और चीज़ों को एनहेंस करना है। Then national bureau of fish genetic resources. So ये इस्टेब्लिश हुआ था दिसंबर 1983 में under the aegis of Indian Council of Agriculture Research, जो आईसीएआर, इसके अंडर ये काम करता है। So it does the research related to the conservation of fish germplasm resources in the country. So ये फिश के जर्मप्लाज्म को कंजर्व करने के लिए इसका यूज किया जाता है, या ये बॉडी या ये ऑर्गेनाइजेशन इस चीज़ में ये इसका वर्क है। सो, इस सेक्टर से एक रिलेटेड एक स्कीम है जिसका नाम प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना है। सो, इसको लॉन्च किया था in the vision of double the farmer income. So इसका जो मेन एम था कि फार्मर की इनकम को डबल करना। So this scheme so this scheme address the gap in fish production, मतलब जो फिश प्रोडक्शन में उन गैप उन गैप को एड्रेस करना, लाइक जो कि productivity, technology, post harvesting infrastructure, management, quality, modernisation, strengthening of value chain and fisherman welfare. So ऐसे जो गैप हैं उनको एड्रेस करना है और फिश और fish sector को और ज़्यादा एनहेंस करना है और वो ताकि इंडिया की जीडीपी में और ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। सो इससे रिलेटेड और भी है। So for seeing the vast resources potential and possibilities in the fishery sector, जो फिश जो फिशरी इंडिया के जो फिशरी सेक्टर में काफ़ी सारे वास्ट रिसोर्सेज हैं और ऐसी पॉसिबिलिटीज़ हैं, पोटेंशियल भी है। सो इस उस चीज़ को देखते हुए एक separate department of fisheries was created in February दो हज़ार उन्नीस सौ में। सो एक डिपार्टमेंट अलग से क्रिएट किया गया फरवरी 2019 में। सो और इसके अलावा the government has merged all the scheme of fisheries sector into umbrella scheme of blue revolution. So इस सेक्टर को और ज़्यादा एनहेंस करने के लिए ब्लू रेवोल्यूशन के अंडर जो एक अम्ब्रेला स्कीम थी, सो उस अम्ब्रेला स्कीम के अंडर काफ़ी सारी स्कीम को और मर्ज कर दिया गया। So blue revolution like integrated development and management of fishery. So blue revolution को इंटीग्रेटेड सॉरी ब्लू रेवोल्यूशन को अम्ब्रेला स्कीम बना दिया। सो इसका काम था to focusing on increasing fish production and productivity from aquaculture and fishery resources both inland and marine. So दोनों को इनलैंड एंड मराइन दोनों को देखेगी। सो, अगर आपने UPSC Library को सब्सक्राइब नहीं तो please subscribe the UPSC library and press the bell icon for more updates. धन्यवाद।